हे दोस्तों, welcome to study I A S. और आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करूंगा BRICS vaccine research and development के बारे में। ओके, तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा ध्यान से कि ये जो सेंटर बनाना चाहते हैं सभी ब्रिक्स के नेशन, वो कैसे बेनिफिट देने वाला है, उनका फ्यूचर से रिलेटेड क्या कंसर्न है, क्यों वो लोग इस सेंटर को बनाना चाह रहे हैं, क्या दिक्कतें हैं, ये सब कुछ हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो को जो है दोस्तों पूरा ध्यान से देखिएगा, कहीं पर कोई भी डाउट वगैरह होता है तो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। ओके, चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे। लेकिन आपको बता दूं वीडियो स्टार्ट करने से पहले ही कि ये जो वीडियो है दोस्तों शॉर्ट में है, पर इंपॉर्टेंट टॉपिक था, इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी, इसीलिए आप लोगों के लिए वीडियो आ गई है। कुछ बातें अनअकैडमी से रिलेटेड, तो एग्जाम है दोस्तों आप लोग का, चैंपियनशिप होगी सत्ताईस मार्च को, सर्टिफिकेट स्कॉलरशिप अवेलेबल है, डिस्काउंट है ट्वेंटी परसेंट का। हमारा जो कोड है STUDY IAS वो यूज़ कीजिएगा, आप लोग को डिस्काउंट मिल जाएगा। प्रीलिम्स और सीसेट की टेस्ट सीरीज भी है अच्छे डिस्काउंट पर, एजुकेटर कोड के साथ टेन परसेंट का ऑफ भी मिलेगा। STUDY IAS आप लोग यूज़ कर सकते हैं। कोई दिक्कत है नंबर पर कॉल कर सकते हैं। गाइडेंस प्रोग्राम आप लोग के लिए लाया गया है। ओके, अप्रैल पहली वीक से चालू हो जाएगा, जल्दी जाइए रजिस्टर कीजिए। एंड इंटरेस्टिंग बात यह है कि अनअकैडमी का जो स्टोर है ये भी खुल चुका है दिल्ली में, तो जो बच्चे पास में हैं वो जा सकते हैं और एक्सपीरियंस कर सकते हैं एक नया यहाँ पे इनिशिएटिव अनअकैडमी के द्वारा। अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं, देखिए BRICS vaccine research and development centre की बात करी गई है, जो कि लॉन्च करा गया है union health minister doctor Mansukh के द्वारा। ओके, अभी मीटिंग हुई थी वहाँ पे इन सभी चीज़ों के बारे में डिस्कस करा गया था। तो बता दो आप लोग को कि जो चाइनाज मिनिस्टर है, मतलब कि साइंस और टेक्नोलॉजी के, वांग सी गैंग, उन्होंने चेयर करा था इस पूरी लॉन्च सेरेमनी को। ओके, और फिर उसके बाद उन्होंने आस्क मतलब पूछा था ब्रिक्स कंट्रीज से कि वो फोकस करना चाहते हैं कि प्रमोट कर सकें एक फेयर डिस्ट्रीब्यूशन वैक्सीन का और इंक्रीज कर सकें कॉपरेशन ब्रिक्स कंट्रीज के साथ। जो पूरा पैनल था वो डिस्कस कर रहा था अलग अलग स्ट्रैटेजीज कि वो कैसे कॉपरेट कर सकते हैं खुद को और कैसे डील कर सकते हैं अगर फ्यूचर में कोई ऐसा पेंडेमिक आता है तब। दोस्तों आप लोग को फेयर डिस्ट्रीब्यूशन से मैं कुछ बातें बताना चाहूँगा। देखिए, जब कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन बन रही थी उस टाइम पे भी ये दिक्कत देखी गई थी। जो ज़्यादा आप कह सकते हैं रिच कंट्रीज़ थी उन्होंने प्री बुकिंग कर ली थी, वैक्सीन बनी भी नहीं है उससे पहले ही उन्होंने उसकी आपको पता कि ऑर्डर दे दिए थे। तो ये काफ़ी बड़ी दिक्कत हमें देखने को मिली थी। कुछ गरीब देश उस चीज़ को नहीं ले पा रहे थे क्योंकि जो कंपनीज बनाती तो थी पर वो पहले ही बिक जा रहे थे, सामान बनने से पहले ही सामान बिक जा रहा था, तो वो गरीब देशों तक पहुंच नहीं पा रहा था। इसी बात को ध्यान रखते हुए जो वैक्सीन का डिस्ट्रीब्यूशन है ये फेयर हो सके, इस बात की बात जो है इस पूरे मीटिंग में करी गई थी।
अभी जो है वो इंडिया जो है दोस्तों वो लगभग पैंसठ से सत्तर परसेंट डब्ल्यू एच ओ की वैक्सीन रिक्वायरमेंट के साथ साथ अपनी सप्लाईज वैक्सीन को रखता है और लगभग एक सौ पचास कंट्री तक हमें देखने को मिलता है। इंडिया जो है वो वर्ल्ड का लार्जेस्ट vaccine manufacturing industry हमें देखता हुआ मिलता है। इसके साथ साथ जो इंडिया है वो यहाँ पे वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री को भी ऑफर करता है कि वो वैक्सीन डेवलप करेगा ब्रिक्स के हर एक नेशन के लिए और साथ साथ दुनिया भर में। ओके, अभी ये जो सेंटर है कैसे हेल्प करेगा हमें? ये जो पूरा सेंटर है दोस्तों ये हमें मदद करेगा कि हर एक जो ब्रिक कंट्री है वो अपना कंट्रीब्यूशन देगा वैक्सीन डेवलपमेंट की फील्ड में, रिसर्च वगैरह को, जैसे कि दोस्तों जो ब्रिक्स कंट्रीज की कैपेबिलिटी है वो ज़्यादा हो सके और हम लोग कंट्रोल कर सकें कोई भी यहाँ पे अगर आगे इन्फेक्शियस डिजीज़ आता है तब। जितने ब्रिक्स नेशन है दोस्तों वो यहाँ पे आपको बता दूं कि इस बात के लिए सक्षम रहें कि वो टाइमली यहाँ पे हेल्प कर सकें और भी अलग अलग डेवलपिंग नेशन को दुनिया भर में। और ये जो सेंटर है दोस्तों ये मदद करेगा कि हम लोग यहाँ पे जनरेट कर सकें प्री क्लिनिकल और क्लिनिकल स्टडीज़ को, जो कि आप कह सकते हैं रिसर्च डेवलपमेंट के थ्रू ही होगा। जो लेबोरेटरीज़ हैं ब्रिक्स कंट्रीज़ की वो यहाँ पे मदद करेंगी कि हम लोग यहाँ पे टेस्ट कर सकें वैक्सीन को कैंडिडेट्स पर। मतलब कि दोस्तों बेसिकली हम जितने यहाँ पे ब्रिक्स नेशन है ये मिल के अपना एक सेंटर बनाएंगे, अपनी एक लैब बनाएंगे जहाँ पे वो रिसर्च और डेवलपमेंट करेंगे वैक्सीन वगैरह डिजीज़ के फील्ड में, जिससे कि आगे अगर कोई प्रॉब्लम आने वाली होगी तो हम लोग उससे लड़ सकें। एम क्या है इस रिसर्च और डेवलपमेंट सेंटर का? तो देखिए दोस्तों मैं बता दूं कि जितने ब्रिक्स कंट्रीज़ हैं इन सभी को बेनिफिट हो इससे और हम लोग यहाँ पे एक्सेलरेट कर सकें वैक्सीन डेवलपमेंट प्रोसेस को। ओके, अभी जो सेंटर है दोस्तों ये मदद करेगा काफ़ी सारी ज़िंदगी को, जितने भी यहाँ सिटीज़न है ब्रिक्स कंट्रीज़ के उनको और दुनिया भर में भी। ये कुछ यहाँ पे एम है, ऑब्जेक्टिव है जो कि हमें इस सेंटर से देखने को मिलते हैं। ओके दोस्तों, तो यही थी पूरी बातें, शॉर्ट वीडियो थी, पहले ही बताया आपको, पर इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। मिलते हैं ऐसे ही और वीडियोस के साथ। Till then take care, good bye.